खम्मा घनी सबको, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे हो। और आज हम करने वाले हैं इकोनॉमिक सर्वे में एग्रीकल्चर का नेक्स्ट पार्ट, ठीक है। लास्ट वीडियो के अंदर हम लोगों ने देखा था एग्रीकल्चर का इंट्रोडक्शन, ठीक है, और उसमें कौन सी क्रॉप के अंदर कौन सी फसल में राजस्थान टॉप पे है, अगर टॉप पे है तो हम इंडिया में कितने प्रतिशत कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं उसको उत्पन्न करने में, उसको उत्पादन करने में, प्रोडक्शन प्रोडक्शन के अंदर। जैसे कि अगर हम बात करें बाजरा में हम टॉप पे थे, टोटल पल्सेज में, कुल दलहन के अंदर, ऑयल सीड्स में, तिलहन में हम जो है टॉप पे थे। फिर हमने देखा था कि मूंगफली में हमारा जो रैंक है वो सेकंड है, सोयाबीन के अंदर हमारा रैंक थर्ड है, फिर कौन टॉप पे है कौन बॉटम पे है, ये सारा डिटेल्स हमने नेक्स्ट लास्ट सेशन में पढ़ा था, ठीक है। आज के सेशन में हम एग्रीकल्चर चैप्टर में कुछ नेक्स्ट पॉइंट्स, नेक्स्ट टॉपिक्स में आपको कराने वाली हूँ, ठीक है। और इसके साथ साथ आप हमारी बाकी सारी क्लासेस कहाँ पे देख सकते हैं तो वो मैं आपको थोड़ा सा इंट्रो बता देती हूँ, दो मिनट लूंगी बस आपके। आप मेरी बाकी सारी फ्री, लाइव और प्लस क्लासेस देख सकते हैं हमारे Unacademy के लर्निंग ऐप पे, ठीक है। Unacademy के लर्निंग ऐप को आपको कुछ नहीं करना, गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है Unacademy का लर्निंग ऐप, ठीक है। उसमें अपना मोबाइल नंबर डालना है, आपको ईमेल आईडी डालना है, आपको टेस्ट प्रेप कैटेगरी के अंदर जाके आरपीएससी सेलेक्ट करना है, अपनी भाषा चुननी है, English, Hindi, English, most preferably English चुन लीजिएगा ताकि आप दोनों में ज्वाइन कर सके। और आप यहाँ पे फिर कोई भी फ्री लाइव क्लास देखने के लिए, कोई भी फ्री लाइव क्लास देखने के लिए मेरा रेफरल कोड है उसको यूज़ कर सकते हैं MRP10, ठीक है। क्या यूज़ कर सकते हो, MRP10 code जो है आप लगा सकते हो, जिससे आप हमारे प्लेटफॉर्म पे कोई भी फ्री क्लास देख पाओगे, कोई भी फ्री live test जो है वो अटेम्प्ट कर पाओगे। और इसके साथ साथ कोर्सेज की अगर पूरी फुल फ्लेजेड आप तैयारी करना चाहते हो, अनलिमिटेड प्रैक्टिस टेस्ट आपको मिलेंगे। तो एक जो है छोटा सा अलर्ट इसको बोल सकते हो, एक अप्रैल से प्राइस हाइक अनाउंस होने वाला है आरपीएससी कैटेगरी के अंदर। तो जो भी लर्नर्स अगर RAS एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की तैयारी कर रहे हो या फिर एलडीसी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, तो आप लोग एक अप्रैल से, फर्स्ट अप्रैल, एक अप्रैल से पहले पहले जो है मैं कहूंगी कि आप लोग अपना सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और उस सब्सक्रिप्शन में दस परसेंट डिस्काउंट के लिए M R P ten code आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। M R P ten code apply करने से आप सबको टेन परसेंट डिस्काउंट जो है वो मिल जाएगा। इसके साथ साथ आप स्कॉलरशिप दे सकते हैं। हर संडे सुबह दस बजे टेस्ट होता है, इसमें जो भी लर्नर्स हंड्रेड रैंक तक हासिल करते हैं उनको पच्चीस प्रतिशत से पचहत्तर प्रतिशत तक की स्कॉलरशिप मिलती है दो साल से ज्यादा का सब्सक्रिप्शन लेने पे, राइट। तो प्लस के फीचर्स बता देते हैं। प्लस में ये है, आप किसी भी पार्टिकुलर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, मान लीजिए RAS की कर रहे हो, मान लीजिए REET की कर रहे हो, फर्स्ट ग्रेड कर रहे हो, सेकंड ग्रेड कर रहे हो, वन रक्षक वनपाल वीडियो की, किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो वहां पे आपको हमारे सारे कोर्सेज का एक्सेस मिलेगा, चाहे रिकॉर्डेड कोर्सेज हो चाहे लाइव कोर्सेज हो, घर पे बैठ के तो पढ़ ही पाओगे।
सारे टॉप एजुकेटर्स आपको एक प्लेटफॉर्म पे मिल जाएंगे, आपको पूरा सिलेबस कंप्लीट करवाया जाएगा यहाँ पे, ठीक है। मेंटरशिप पर्सनल गाइडेंस मिलेगी। मेंटरशिप पर्सनल गाइडेंस किसी को भी चाहिए तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे मैं यूट्यूब सेशंस की pdf अपलोड करती हूँ और किसी को कोई भी गाइडेंस चाहिए होती है तो वो हम प्रोवाइड कराते हैं। Unacademy के लर्निंग ऐप पे भी स्पेशल क्लास में आके, मेरी फ्री लाइव क्लास में आके कोई भी लर्नर गाइडेंस के लिए आप लोग पूछ सकते हो। लास्ट के फिफ्टीन मिनट्स क्लास के हम गाइडेंस के लिए रिजर्व रखते हैं, ठीक है। तीन क्लासेस के बाद डाउट क्लियरिंग सेशन होगा, live test सीरीज होगी आपकी, स्टडी मटेरियल pdf जो है आपको नोट्स जो है मिल पाएंगे और नोट्स आप साथ के साथ डाउनलोड भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है, आप खुद से बना भी सकते हैं और डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। RPSC फर्स्ट ग्रेड की कैटेगरी लॉन्च हो चुकी है, इसका प्राइस लिस्ट है चार सौ रुपए महीना, MRP10 कोड लगा के टेन परसेंट डिस्काउंट लेके आप लोग फर्स्ट ग्रेड एग्जाम की तैयारी कर सकते हो, ठीक है। सेकंड ग्रेड की तैयारी कर सकते हो। सिमिलरली VDO Patwari की ये कोर्सेज सिर्फ और सिर्फ ढाई सौ ढाई सौ रुपए महीना है, ठीक है। कांस्टेबल एग्जाम की वन रक्षक वन पाल की तैयारी कर सकते हो। बैच कोर्सेज कौन कौन से आ रहे हैं हमारे अपकमिंग कोर्सेज, जेनिथ कोर्स आ रहा है, RAS English Medium की बहुत डिमांड आती है लर्नर्स की, तो मेरी अभी क्लासेस चल रही हैं। ज्योग्राफी का बैच अभी अभी बस पूरा हो जाएगा थर्टी फर्स्ट को, वो सारे सेशंस आपको रिकॉर्डेड मिल जाएंगे। और अभी जो क्लास चल रही है मेरी seven P M Rajasthan polity in English medium मैं करा रही हूँ, तो आप सब लोग ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ अगर आप कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की तैयारी कर सकते कर रहे हैं तो ये भी आपको एक ही सब्सक्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको RPSC का प्लस सब्सक्रिप्शन लेना है। जो बच्चे RAS की तैयारी कर रहे हैं उन्हें एडवाइस करूंगी दो साल का सब्सक्रिप्शन ले, दो साल या एक साल का। कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर वाले तीन महीने का भी। REET लेवल वन, लेवल टू, ये सारी तैयारी आप लोग कर सकते हैं। प्राइसेस बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकल है, बढ़ने वाले हैं एक अप्रैल से, ऑल्दो मैंने आपको बताया। तो RAS के लिए दो साल का सब्सक्रिप्शन ले, MRP10 कोड लगाने के बाद, ठीक है। या मेरा एक और कोड भी है तरुणा लाइव, आपकी मर्जी है, कंफ्यूज नहीं करना चाहते आप सबको तो MRP10 ही लगा लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत आसान है लगाना, इसको लगाने में कोई गड़बड़ नहीं होगी, कोई स्पेस नहीं देना बीच में आपको, ठीक है। तो पचहत्तर सौ साठ रुपये, साढ़े सात हज़ार रुपये में आप RAS pre mains interview English Hindi medium दोनों की तैयारी कर सकते हो। हमारा नया बैच भी आ रहा है, विजय बैच, बाइलिंगुअल है, उसको ज्वाइन कर सकते हो एक साल के लिए तिरसठ सौ रुपये। बाकी सारे प्राइस लिस्ट यहाँ पे लिखे हुए हैं। So be a part of plus community. Combo offer भी है, मैं एडवाइस करूंगी जो एक से ज्यादा एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो अपने लिए अपने एक स्पेसिफिक एग्जाम और साथ में RPSC exams वाला सब्सक्रिप्शन जरूर ले, ठीक है। अगर फर्स्ट ग्रेड की कर रहे हो तो first grade plus RPSC, second grade की कर रहे हो तो second grade plus RPSC, REET की कर रहे हो तो REET प्लस RPSC, ठीक है। तो आप लोग कॉम्बो ऑफर्स भी जो है चुन सकते हैं, ठीक है। तो ये सब ज्वाइन कर सकते हैं। क्रेडिट कार्ड पे ईएमआई आपके लिए अवेलेबल होता है। तो be a part of plus community, आप मेरी बाकी सारी क्लासेस वहां पे देख पाएंगे। और अपना टाइम देने के लिए थैंक यू सो मच। तो स्टार्ट करते हैं, लेट्स स्टार्ट, ठीक है, स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है हमारा, ये आंसर दिख रहा है नहीं?
चले तो स्टार्ट करते हैं। आई होप किसी ने आंसर नहीं देखा होगा। पहला क्वेश्चन है आज का, प्रचलित कीमतों पर। ये क्वेश्चन ध्यान से पढ़ने होते हैं। प्रचलित कीमत पूछा है या स्थिर कीमत पूछा गया है। प्रचलित कीमतों पर वर्ष 2021-22 में फसल क्षेत्र का सकल मूल्य संवर्धन के अंदर कितना योगदान था, कितना कंट्रीब्यूशन था। इंग्लिश में अगर हम बात करें, gross value added of crop sector, gross state value addition होता है ना, जीएसवीए है ना। तो लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था जीएसवीए के बारे में क्या होता है। तो ग्रोस स्टेट वैल्यू एडिशन के अंदर 2021-22 में करंट प्राइस में क्रॉप सेक्टर का कितना योगदान रहा है। तो यहाँ पे वैल्यू रुपयों के अंदर पूछी गई है, 0.55 लाख करोड़ रुपए। अच्छा, यहाँ से मैं दिखाई नहीं दे रही हूँ आप लोगों को। और 2.55 लाख करोड़ रुपए, 3.55 लाख करोड़ रुपए या फिर 1.55 लाख करोड़ रुपए। तो इसका क्या आंसर होगा, तो आपको बता देते हैं, इसका आंसर होगा, आई होप किसी ने नहीं देखा हो तो याद कर लीजिए, 1.55 लाख करोड़ रुपए। ठीक है, जीएसवीए जो कैलकुलेट किया जाता है उसमें क्रॉप सेक्टर होता है, उसमें लाइव स्टॉक सेक्टर आता है, बहुत सारे अलग अलग सेक्टर्स का योगदान होता है। ठीक है, तो वो मैंने पिछली क्लास में करा दिया है, जिसने पिछला पार्ट नहीं देखा है प्लीज जाकर के देख लीजिएगा। ठीक है, इसकी प्लेलिस्ट बनवा देंगे आप सबके लिए इकोनॉमिक सर्वे की, ताकि आप आराम से कन्वीनियंटली देख पाएं, किसी को ढूंढने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो प्रचलित कीमतों पर याद रखिएगा फसल क्षेत्र का योगदान कितना है, 1.55 लाख करोड़ रुपए। अगर हिंदी भाषा में याद करें तो याद कर लो 1.5 लाख करोड़ रुपया है। ठीक है, कितना है, 1.5 लाख करोड़ रुपया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, कौन सी खरीफ फसलें हैं, आरपीएससी का भी और यूपीएससी का भी। आरपीएससी का भी और यूपीएससी का भी फेवरेट क्वेश्चन है, खरीफ और रबी की फसलें कौन कौन सी है। और पता नहीं क्या बात है, हम इसमें कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा कर जा, जाते हैं कभी कभी। अगर आपको इसमें कंफ्यूजन नहीं करना, अगर आप एक शॉर्ट वीडियो चाहते हैं रबी और खरीफ की फसलें कौन कौन सी हैं with tips and tricks mnemonics के साथ, तो कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कीजिएगा, उस पर फिर मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी। तो हाँ जी, बताइएगा, राई, सरसों, चना, रेप सीड, मस्टर्ड या फिर ग्राम, गेहूं, बाजरा, मूंग यानी कि वीट, बाजरा और मूंग, उसके बाद है मूंगफली, बाजरा, मूंग यानी कि ग्राउंडनट, बाजरा, मूंग, और उसके बाद है ऑल ऑफ द अबव। ठीक है, तो निम्नलिखित में से खरीफ की फसलें कौन कौन सी हैं, तो बताइएगा। आई होप सबने आंसर कर लिया होगा। अब मैं बता देती हूँ, मोस्टली 90% बच्चों ने आंसर जो है डी पे क्लिक किया होगा। ठीक है, ज़्यादातर बच्चे, क्योंकि ये हमारा सब लोग गवर्नमेंट ऑप्शन मानते हैं कि डी कुछ नहीं आता तो डी पे टिक करके आ जाओ, बट बच्चे ऐसा नहीं है। राई, सरसों, चना, ये तीनों जो है रबी फसलों में आते हैं। कौन सी फसलों में आएंगे? रबी फसलों में आएंगे, तो ये ऑप्शन कैंसिल हो गया। गेहूँ जो है हम सबको पता है रबी फसल में आता है, तो ये ऑप्शन भी हमारा कैंसिल हो गया। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मूंगफली यानी कि ग्राउंडनट, बाजरा यानी कि बाजरा और मूंग यानी कि मूंग। ये जो तीनों फसलें हैं ये हमारी खरीफ फसलें हैं। याद कर लोगे। एक छोटा सा ट्रिक बता देती हूँ आपको याद करने का। रबी जो फसलें होती है ना, इसमें खुद जो फसलें हैं उनके नामों में भी अक्षर कम मिलेंगे। जैसे रबी के अंदर दो अक्षर हैं र और ब, तो राई में देखो र और ई ज्यादातर ऐसा मिलता है, हमेशा नहीं बोल रही हूँ। गेहूं में ग और ह, चना के अंदर च और न। ज्यादातर आप देखोगे कि जो रबी वाली फसलें हैं वो कम अक्षरों वाली होती है, ठीक है। और जो खरीफ है इसके अंदर तीन अक्षर आते हैं, ख र फ, तो चावल जो होगा जैसे कि, ठीक है, इसमें तीन अक्षर हैं, ये खरीफ हो जाएगी। बाजरा हो गया, मूंग एक एक्सेप्शन मान लो, अपवाद तो हर जगह पे होते हैं तो एक्सेप्शंस आर ऑलवेज there, उससे आप मूंग याद कर लीजिए। सरसों जो है रबी का एक्सेप्शन मान लो सरसों को, ठीक है। और मूंगफली जो है इतना बड़ा है, तो ये सारे किसमें आएंगे बच्चों, खरीफ फसलों के अंदर आएंगे। क्लियर है सबको रबी और खरीफ की फसलें? इस पर एक छोटा वीडियो बनता है, बनाएंगे हम, आपको चाहिए तो प्लीज मुझे बताइएगा, ठीक है, तो मैं टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ आपको याद कराएंगे। उसके बाद अगला क्वेश्चन है ग्रॉस वैल्यू ऑफ आउटपुट के अंदर, मतलब हमारी जो आर्थिक इकोनॉमी है उसका जो आउटपुट निकल के आता है, उसकी जो कुल कीमत निकल करके आती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, सकल मूल्य संवर्धन, GSVO आप बोल सकते हो, ग्रॉस वैल्यू ऑफ आउटपुट GVO, ठीक है। GVO के अंदर खरीफ फसलों में से भी कौन सी फसल करंट प्राइस के ऊपर यानी कि प्रचलित मूल्यों के ऊपर सबसे ज्यादा योगदान कर रही है, ठीक है। ये अब फसलों के अंदर डीप डाउन जाके पूछ रहे हैं। बाजरा का सबसे ज्यादा योगदान है खरीफ में, मूंग का सबसे ज्यादा योगदान है, मूंगफली का, या फिर किसी का भी नहीं, ठीक है। तो खरीफ फसलों के अंदर ग्रॉस वैल्यू आउटपुट के अंदर, ठीक है, ग्रॉस वैल्यू आउटपुट के अंदर सकल मूल्य आउटपुट ही बोलते हैं इसको शायद Hindi में भी, उसके अंदर जो है कौन सी फसल का ज्यादा योगदान है बताइएगा। GVO ग्रॉस वैल्यू आउटपुट के अंदर खरीफ में कौन सी फसल सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट कर रही है और रबी में मतलब कौन सी फसल हमें सबसे ज्यादा पैसा दे रही है, कौन सा प्रोडक्शन सबसे ज्यादा हो रहा है, ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो इसका आंसर होगा, आपको याद करना है मूंगफली, ग्राउंडनट, ठीक है। क्या है? मूंगफली। खरीफ फसलों में सबसे ज्यादा जो बेनिफिट, सबसे ज्यादा जो वैल्यू आउटपुट हो रहा है वो किसका हो रहा है? ग्राउंडनट का हो रहा है, मूंगफली का। और अगर मैं पूछूं मूंगफली में राजस्थान का कौन सा रैंक है, पिछले क्लास में कराया था, हमारे देश में मूंगफली उत्पादन में यानी कि ग्राउंडनट प्रोडक्शन के अंदर राजस्थान का रैंक कौन सा है? पहला रैंक है क्या? नहीं, राजस्थान का रैंक है सेकंड, राजस्थान का रैंक है सेकंड। और हम भारत के कुल मूंगफली उत्पादन का कितने प्रतिशत कंट्रीब्यूट करते हैं? पिछली बार टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ बताया था, दो दूनी चार, चार दूनी सोलह, सोलह पॉइंट जीरो चार प्रतिशत। अब इसकी ट्रिक देखनी है तो प्लीज पिछला वीडियो जाके देख लीजिएगा, पूरा डिटेल यहाँ पे नहीं बता रही हूँ। तो मूंगफली के उत्पादन में देश में पहले नंबर पे कौन आता है? कौन आता है? गुजराती लोग बहुत न्यूट्रिशियस डाइट खाते हैं, ठीक है, तो पहले नंबर पे आ जाएगा गुजरात, याद कर लोगे, पहले नंबर पे कौन आ जाएगा? गुजरात, दूसरे पे आ जाएगा अपना राजस्थान और तीसरे पे I believe इसमें आएगा मध्य प्रदेश, ठीक है। क्लियर है सबको?
समझ में आ गया? समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा, और किसी एक लर्नर की हेल्प हो जाए तो इसलिए शेयर भी जरूर कीजिएगा, क्योंकि हमारा टारगेट है Mharo Rajasthan के डीप डाउन डीप डाउन 11,341 जो ग्राम पंचायत है वहां तक हम लोग पहुंचना चाहते हैं, ठीक है, ताकि एजुकेशन हर घर घर तक पहुंच जाए। चले आगे बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है, ग्रॉस वैल्यू आउटपुट के अंदर रबी फसलों में से प्रचलित दर पे करंट प्राइस के ऊपर कौन सी फसल का सबसे ज्यादा योगदान है? क्या क्वेश्चन है, कौन सी फसल का सबसे ज्यादा योगदान है? तो क्वेश्चन ध्यान से देख लीजिएगा, गेहूं का, राई सरसों का, चना का, यानी कि वीट का, रेप सीड और मस्टर्ड का, और उसके साथ साथ ग्राम का, किसका सबसे ज्यादा योगदान है? क्वेश्चन ध्यान से देखिए, आंसर दीजिएगा इसका। ये सारे इकोनॉमिक सर्वे करा रही हूँ 2021-22, chapter number agriculture and allied sector, यानी कि कृषि और संबंधित क्षेत्र। तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर, गेहूं पे ज्यादातर बच्चे टिक करेंगे, मुझे जो लगता है सोच रहे होंगे सबसे ज्यादा गेहूं ही होती है, नहीं, तो इसका आंसर है जब आउटपुट की बात करते हैं तो सबसे ज्यादा पैसा कौन कमा के दे रहा है हमें? राई और सरसों दे रहा है, ठीक है, रेपसीड और मस्टर्ड सीड से हमें सबसे ज्यादा इनकम हो रही है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राई और सरसों। याद कर लोगे, रेपसीड और मस्टर्ड सीड, भूलना नहीं है, डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे इकोनॉमिक सर्वे के अंदर। इकोनॉमिक सर्वे में कहा दिया है, अब पूछोगे आप लोग तो ये आपका चार्ट है, English Hindi Medium दोनों के अंदर दिया है। तो सबसे पहले हम रबी फसलों की ही बात कर लेते हैं, उसके बाद खरीफ फसलों वाला चार्ट देखेंगे। Gross value added of crop sector 2021-22 में कितना था? 1.5 लाख करोड़ हमने कर लिया। इन फसलों के अंदर मेन योगदान किस किस का रहा? अगर खरीफ की बात करें तो टॉप फसलें जिन्होंने योगदान दिया वो है बाजरा, ग्राउंडनट और मूंग, यानी कि बाजरा, मूंगफली और मूंग। रबी फसलों के अंदर सबसे ज्यादा योगदान कौन कौन सी फसलों का रहा? Wheat, rape and mustard and gram, यानी कि गेहूं, राई, सरसों और चने का, ठीक है। अब यहाँ पे वो ये पूछ रहा है इन रबी में से भी किसका सबसे टॉप पे रहा और खरीफ में भी सबसे टॉप पे किसका रहा, जो पिछले दो क्वेश्चन हमने किए हैं। तो एक दो तीन तीनों नंबर याद करने हैं बच्चे इसमें, ये देख लीजिए। पहले नंबर पे अगर हम खरीफ फसलों की बात करें तो मूंगफली का योगदान रहा है। ये जो वैल्यू है जी वी ओ, ठीक है, कितना है 2021-22 में देखोगे एक लाख नहीं ग्यारह हजार एक सौ चौहत्तर। दो हजार इक्कीस बाईस के अंदर कितना वैल्यू आया है? ग्यारह हजार एक सौ चौहत्तर। दूसरे नंबर पे कौन सी फसल रही है इसमें? मूंग रही है। तो मूंगफली और मूंग पहले और दूसरे नंबर पे है खरीफ में। मूंगफली पहले नंबर पे, ठीक है, दूसरे पे मूंग आएगा, ठीक है, इसका योगदान कितना है सतानवे सौ पचास। और तीसरे नंबर पे आया है बाजरा, तीसरे नंबर पे योगदान कितना है बाजरा का। ये कीमत कितने रुपयों में लिखी गई है? करोड़ रुपयों में, ठीक है। तो खरीफ फसलों में हमारी इकोनॉमी के अंदर ग्रॉस वैल्यू आउटपुट में सबसे ज्यादा योगदान है मूंगफली का, कितना? ग्यारह हजार एक सौ।
चौहत्तर करोड़ रुपए। अगर याद करने में मुश्किल हो रही है तो ट्रिपल वन याद कर लो, triple one is a magical number, triple one, ठीक है। और उसके बाद सात चार लगाना है बस, और कुछ नहीं करना। ग्यारह हजार एक सौ चौहत्तर करोड़ रुपए। मूंग का योगदान है सतानवे सौ पचास करोड़ रुपए, नौ हजार सात सौ पचास करोड़ रुपए। और बाजरा का योगदान है बासठ सौ पचासी करोड़ रुपए। बाजरा का योगदान कितना है? बासठ सौ पचासी करोड़ रुपए। एक और बात ऑब्जर्व करते हैं हम यहाँ पे, खासतौर पे RAS में हेल्प करेगी क्योंकि RAS के अंदर ऑब्जर्वेशन बेस्ड क्वेश्चन ज्यादा आते हैं, ठीक है। इकोनॉमिक सर्वे पूछेंगे कौन कौन से एग्जाम के लिए यूजफुल हैं, तो जिस जिस एग्जाम में राजस्थान इकोनॉमी, राजस्थान की आर्थिक स्थिति जो आपके syllabus में दिया हुआ है, अर्थव्यवस्था syllabus में दिया हुआ है, उस हर एग्जाम में आपको ये लेक्चर काम आने वाला है। चाहे आप RAS दे रहे हो, चाहे आप VDO दे रहे हो, चाहे आप और कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, ठीक है, क्लियर है। तो देखें अगर इसमें बात नोटिस की जाए, नोटिस की जाए क्वेश्चन क्या पूछेंगे, किसका योगदान बढ़ गया, तो देखो मूंगफली का भी बढ़ गया तिरानवे, एक मिनट एक मिनट, मूंगफली का योगदान भी बढ़ गया तिरानवे छत्तीस से पहुंच गया ग्यारह हजार एक सौ चौहत्तर करोड़ रुपए। मूंग का भी बढ़ गया नवासी तिरासी से सतानवे सौ पचास रुपए। क्वेश्चन आएगा बाजरा का योगदान ग्रॉस वैल्यू आउटपुट में पिछले साल के मुताबिक 2020-21 के मुताबिक अब क्या हो गया है, ये कंट्रीब्यूशन कम हो गया। लैंडमार्क क्वेश्चन मार्क कर लो, इसको पूछा जा सकता है। 2020-21 में जो हमें कितने पैसे कमा के दे रहा था, 8,280 करोड़ रुपए, वो पैसे अब कितने मिल रहे हैं बाजरे से हमें, 6,285 करोड़ रुपए। क्लियर है सबको? सबको समझ में आ रहा है? ठीक है, I hope सबको समझ में आ रहा हो। अब हम आ जाते हैं रबी क्रॉप में। रबी क्रॉप में देखा पहले नंबर पे योगदान किसका है, रेप एंड मस्टर्ड का, यानी कि बच्चों राई और सरसों का कितना योगदान है, तिरतालीस हजार एक सौ इक्यानवे करोड़ रुपए। आप इसको इस देखो चार्ट से भी समझ सकते हैं। यहाँ पे अगर आप नजर डालेंगे तो इन्होंने ग्राउंडनट का रेड कलर लिया, ये बढ़ रहा है पिछले साल के मुताबिक। मूंग का इन्होंने ग्रीन कलर लिया, ये भी बढ़ रहा है पिछले साल के मुताबिक। अगर बाजरा का देखें तो ये पिछले साल के मुताबिक कम हो रहा है। यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे, जिसका कम हो रहा होता है, ठीक है। हमारा ध्यान भी किसकी तरफ जाता है, सेंसेशनल न्यूज की तरफ ज्यादा देखते हैं हम लोग कि ये हो गया, ऐसे कैसे हो गया, तो वही काम है आरपीएससी भी पूछेगी फिर आपसे। तो बाजरे का योगदान जो है वो पिछले साल की अपेक्षा जो है वो क्या हो गया, कम हो गया। अब आ जाते हैं रेप एंड मस्टर्ड सीड के ऊपर। राई में रबी क्रॉप के अंदर पहला योगदान है रेप एंड मस्टर्ड का, पिछले साल के मुताबिक बढ़ गया, छब्बीस हजार सात सौ बयानवे था, अब कितना हो गया, तिरतालीस हजार एक सौ इक्यानवे करोड़ रुपए का योगदान, यानी कि इसका योगदान काफी मात्रा में इंक्रीज हुआ। दूसरे नंबर पे है इसमें गेहूं, दूसरे नंबर पे है गेहूं, ठीक है, कितना पिछली बार था बाईस हजार चार सौ निन्यानवे, थोड़ी सी वृद्धि हुई है, ज्यादा वृद्धि नहीं हुई है, तेईस हजार दो सौ सोलह करोड़ रुपए का आउटपुट है। तो वीट का देखोगे तो ग्राफ बहुत ज्यादा ऊंचा ना दिखा के नॉर्मल सा ही ऊंचा दिखा रहे हैं, तो बहुत ज्यादा नहीं बढ़ा है, थोड़ा बहुत ही बढ़ा है। अगर चने की बात करें, उसने अच्छा पिकअप किया है, तो तीसरे नंबर पे योगदान किसका है? चने का, जो कि अब कितना हो गया? 13,728 करोड़ रुपए। सिर्फ आप अगर रेप एंड मस्टर्ड की भी वैल्यू याद करोगे तो भी काम चल जाएगा, 43,191 करोड़ रुपए। तो पहले नंबर पे रबी में योगदान है रेप एंड मस्टर्ड का, दूसरे नंबर पे योगदान है वीट का और तीसरे नंबर पे योगदान है ग्राम का। ठीक है, Hindi Medium वाले बच्चों को चार्ट देखना है, दिखा देते हैं अभी। Hindi Medium वालों के लिए ये सारा चार्ट अंडरलाइन मैंने पूरा कर दिया है। ठीक है, 2021-22 में फसल क्षेत्र का प्रचलित मूल्यों पर सकल मूल्य वर्धन में कितना योगदान अनुमानित है? 1.55 लाख करोड़ रुपए। खरीफ फसलों में कितना है, किस किस का है? बाजरा, मूंगफली, मूंग। पहले नंबर पे मूंगफली, दूसरे नंबर पे मूंग, तीसरे नंबर पे बाजरा। रबी के अंदर है गेहूं, सरसों, चना। ठीक है, तो पहले नंबर पे आएगा सरसों, दूसरे नंबर पे आएगा गेहूं और तीसरे नंबर पे आएगा चना। पहले पे सरसों, दूसरे पे गेहूं और तीसरे के अंदर चना। क्लियर है सबको? बताओ मुझे अगर क्लियर है तो एक अच्छा सा लाइक, मस्त वाला लाइक चिपका दो वीडियो पे। ठीक है, और वीडियो को शेयर करना ना भूलो। अगर आपको कुछ ज़्यादा ही पसंद आती है वीडियो की, हाँ ठीक है इसमें थोड़े बहुत एफर्ट किए है मैम ने नोट्स बनाने में, क्वेश्चन बनाने में, तो अपना स्टेटस वगैरह सोशल मीडिया प्रोफाइल्स पे इसको ज़रूर लगाइएगा अगर किसी को भी यूजफुल हो तो। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और Unacademy के लर्निंग ऐप पे सबको आना है, Unacademy के लर्निंग ऐप पे जाएं तो कोई भी क्लास देखनी हो अनलॉक कोड यूज़ कर सकते हैं MRP10। ठीक है, अनलॉक कोड यूज़ करना ना भूलिएगा, MRP10। ठीक है, चले आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, अभी तक हमने बात की GVO सकल मूल्य वर्धन के अंदर, ग्रॉस वैल्यू आउटपुट के अंदर फसल क्षेत्र का क्या योगदान है और कौन सी फसल का ज्यादा है, कौन सी फसल का कम है। अब हम बात करेंगे लाइव स्टॉक सेक्टर की। अब हम बात करेंगे लाइव स्टॉक प्रोडक्ट्स यानी कि पशुधन उत्पादों के। ठीक है, तो यही क्वेश्चन पूछा गया है पशुधन उत्पादों को। ये सेम क्वेश्चन ना फसलों में आपको बढ़ते से घटते क्रम में, घटते से बढ़ते क्रम में देके कभी भी पूछ सकते हैं। I hope आप सारे कराओगे उसको। ठीक है, तो वो पूछ रहे हैं वर्ष 2021-22 में मौजूदा कीमतों पर यानी कि प्रचलित कीमतों के ऊपर सकल मूल्य उत्पादन यानी कि ग्रॉस वैल्यू आउटपुट के अंदर पशुधन उत्पादों के प्रतिशत हिस्से को अवरोही क्रम में व्यवस्थित करें। मतलब जिसका सबसे ज्यादा योगदान है वो पहले नंबर पे आएगा। डिसेंडिंग ऑर्डर में हमें अरेंज करना है। English Medium के लिए बात करें, arrange the percentage share of livestock products in gross value output at current prices in the year 2021-22 in descending order. कौन से ऑर्डर में हम लोगों को अरेंज करना है? हमें अरेंज करना है डिसेंडिंग ऑर्डर के अंदर। ठीक है, तो इसमें ऑर्डर दिया गया है, पहला योगदान मिल्क प्रोडक्ट्स का है यानी कि दूध का, दूसरे नंबर पे अंडे कंट्रीब्यूट कर रहे हैं क्या यानी कि एग्स, तीसरे नंबर पे मीट यानी कि मांस और चौथे नंबर पे अदर्स। तो इसमें ऑर्डर से आप लोग बताइएगा मुझे, क्वेश्चन ध्यान से देख लीजिए। चले शाबाश, क्वेश्चन ध्यान से देखिए एंड आंसर बताइए। ये ट्रिकी सा क्वेश्चन है बड़ा और अच्छा क्वेश्चन है।
हो गया, आई बिलीव सबका हो गया होगा। तो लेट्स चेक इट। तो इसका आंसर होगा, सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन तो देखो दूध का, मिल्क प्रोडक्ट्स का है, सबको पता है। दूसरे नंबर पे ग्रॉस वैल्यू आउटपुट के अंदर जो प्रोडक्ट योगदान करता है तो उसमें आपको ध्यान रखना है ना एग्स आएंगे ना मीट आएगा। दूसरे नंबर पे अदर्स का योगदान है, ठीक है, अदर्स का योगदान है, याद रखना। तीसरे नंबर पे मीट आएगा और चौथे नंबर पे एग्स आएगा, याद रख लोगे। ये क्वेश्चन कभी भी पूछ सकते हैं क्योंकि हम गेस नहीं करते कि अच्छा पशुधन के अंदर इन चीज़ों के अलावा भी जो जो चीज़ें होती हैं अदर्स, जिसको हम अन्य में काउंट कर लेते हैं, उनका इतना योगदान हो सकता है। हाँ, ग्रॉस वैल्यू आउटपुट के अंदर अदर सेक्टर का दूसरे नंबर पे योगदान है। लैंडमार्क क्वेश्चन है, कभी भी पूछ सकते हैं आपसे एग्जाम में, ठीक है। तो पहले नंबर पे मिल्क, दूसरे नंबर पे अदर्स, तीसरे नंबर पे मीट और चौथे नंबर पे एग्स। क्लियर है सबको? बताइएगा जरूर, ठीक है। मेरे को तो देखो जो एक्सपीरियंस है RAS इंटरव्यू फेस करने का, जिस तरह का ट्रेंड आरपीएससी फॉलो करती है उसी तरह के क्वेश्चंस जो है मैं फ्रेम करती हूँ, ठीक है। आई होप ये आपको डेफिनेटली हेल्प करेगा एग्जाम में। मिल्क, अदर्स, मीट और एग्स। अब इसके डिटेल देख लेते हैं, ठीक है। डिटेल क्यों नहीं देखेंगे, ये देखो, percentage share of livestock products in gross value added at current prices in the year 2021-22, यानी कि प्रचलित मूल्यों पर वर्ष 2021-22 में सकल मूल्य उत्पाद के अंदर पशुधन उत्पादों का योगदान। तो पहले नंबर पे क्या दिखा रहा है, मिल्क। मिल्क का सबसे ज्यादा कितना है, दूध का इक्यासी पॉइंट जीरो सात प्रतिशत योगदान है। कितना योगदान है दूध का, इक्यासी पॉइंट जीरो सात प्रतिशत। दूसरे के अंदर अगर हम देख ले अन्य, अन्य का योगदान है बारह पॉइंट सड़सठ प्रतिशत, ठीक है, ट्वेल्व पॉइंट सिक्स सेवन प्रतिशत। तीसरे नंबर पे कौन सा आएगा, हमने पढ़ा मीट आएगा। मीट का योगदान कितना है, पोल्ट्री सहित, पोल्ट्री वाला मीट इसमें इंक्लूडेड होगा, पोल्ट्री सहित तो इनका है फाइव पॉइंट सिक्स परसेंट। कितना योगदान है, फाइव पॉइंट सिक्स जीरो परसेंट, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें अंडों का सबसे कम योगदान है, अंडे में हम बोलते हैं ना गोल गोल अंडे रोज खाओ अंडे, मतलब मंडे संडे पता नहीं क्या, तो जीरो से ही शुरू होता है, याद कर लो जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट। कितना है, जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट। ये कंट्रीब्यूशन याद कर लोगे, आपसे अगला क्वेश्चन जो है परसेंटेज पे भी पूछ सकते हैं कि कितना परसेंटेज कंट्रीब्यूट करता है, तो ये हमें याद करना है, याद करेंगे। सबसे पहला है मिल्क का इक्यासी पॉइंट जीरो सात परसेंट यानी eighty one point zero seven percent. दूसरे पे हमारे कंट्रीब्यूट करेंगे अदर सेक्टर twelve point six seven percent. तीसरे पे आएगा मीट इंक्लूडिंग पोल्ट्री, यानी कि पोल्ट्री यानी कि मुर्गी धन, हाँ फाइव पॉइंट सिक्स जीरो परसेंट। और चौथे नंबर पे आएगा हमारा क्या आएगा, अंडे जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट। बताओ क्लियर है सबको?
हो गया, चले अगले क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, अब हम आ गए हैं, क्वेश्चन आ गए रिपोर्टिंग एरिया ऑफ स्टेट, मतलब कि हमारे राज्य का जो पूरा ज्योग्राफिकल एरिया है, क्षेत्रफल है, ठीक है, उसके अंदर सबसे ज़्यादा योगदान कौन से सेक्टर का है और सबसे कम योगदान कौन से सेक्टर का है। Which of the following, which of the following contributes maximum and minimum, maximum and minimum to the total reporting area of the state respectively, ठीक है, to the total reporting area of the state respectively, ठीक है। अगर मैं ज़्यादा थोड़ा लाउड मेरी वॉइस हो रही हो ना तो कमेंट सेक्शन में बताना ज़रूर। यूट्यूब पे पता नहीं आते हैं ना वॉइस अपने आप लाउड हो जाती है, ठीक है, तो मैं कोशिश करूँगी, ध्यान रखूंगी, बीच बीच में मुझे ध्यान आता है तो फिर मैं अपना स्पीड थोड़ा स्लो कर लेती हूँ, बताना ज़रूर, ठीक है। अगर पेस थोड़ा कम चाहिए तो प्लीज़ let me know, ठीक है, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन के अंदर, ठीक है। और आप सब लोग ये भी बताना एक बात कि आप राजस्थान के कौन से ज़िले से बिलोंग करते हो, कमेंट में ज़रूर लिखना आपका जिला कौन सा है, जिले के बाद तहसील बताना मुझे, शहर बताना, और अगर किसी ग्राम पंचायत का भाग हो तो वो भी ज़रूर बताना, ठीक है। तो मुझे बहुत क्रेज़ रहता है ये जानने का कि आप लोग कहाँ कहाँ से आ रहे हैं, कहाँ कहाँ से घर पे बैठ के ये वीडियो देख रहे हैं, तो मुझे ज़रूर बताइएगा डिस्ट्रिक्ट कौन सी है, तहसील कौन सा है, ठीक है, और ग्राम पंचायत कौन सा है। मुझे बहुत अच्छा लगता है कुछ बच्चे बोलते हैं मैम ये नगरी से धोख खाऊँ ऐसे करके, तो ठीक है, तो बड़ा अच्छी सा फीलिंग होती है वो, क्योंकि हम लोग कनेक्ट कर पाते हैं फिर, ठीक है। चले तो क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से राज्य के कुल रिपोर्टिंग क्षेत्र में क्रमशः अधिकतम और न्यूनतम योगदान कौन सा है। मतलब जितनी भी भूमि जमीन पड़ी हुई है उसमें कुछ एरिया में वन होंगे, कुछ एरिया के अंदर जमीन बंजर भूमि पड़ी हुई है, तो सबसे ज्यादा कौन सा कंट्रीब्यूट कर रहा है और सबसे कम कौन सा कंट्रीब्यूट कर रहा है, ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बताइएगा मुझे सबसे ज्यादा और सबसे कम में क्या क्या आएंगे। तो पहले पे इन्होंने ऑप्शन दिया है मैं हमें फॉरेस्ट यानी कि वन का सबसे ज़्यादा, और दूसरे नंबर पे बैरन और अनकल्टिवेबल यानी कि बंजर और अकृषि जमीन जो पड़ी हुई है। दूसरे नंबर पे बता रहे हैं सबसे ज़्यादा योगदान है नेट एरिया शोन सोन यानी कि शुद्ध बोया हुआ क्षेत्र, और सबसे कम योगदान है कृषि योग्य बंजर भूमि यानी कि कल्चरेबल वेस्टलैंड, वेस्टलैंड पड़ी हुई है जिसपे कृषि की जा सकती है, ठीक है। तीसरा है नेट एरिया सोन का सबसे ज्यादा योगदान, शुद्ध बोया गया क्षेत्र सबसे ज्यादा है टोटल रिपोर्टिंग एरिया के अंदर, और सबसे कम योगदान है miscellaneous tree crops and groves, इसका मतलब है मिश्रित विविध वृक्ष फसलें और उपवन, ठीक है, विविध वृक्ष फसलें और उपवन, उपवन मतलब छोटे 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 जो वन होंगे वो। तीसरे नंबर पे सबसे ज्यादा योगदान है करंट फैलो का टोटल रिपोर्टिंग एरिया में, और सबसे कम योगदान है परमानेंट पास्चर, ठीक है। तो इसको हिंदी में बोलेंगे चालू पड़त भूमि, ठीक है, और सबसे कम में बोलेंगे स्थायी चारागृह। तो किसी को आंसर आता है तो बताइए, नहीं तो हम इसको इन डिटेल अभी करने ही वाले ही हैं, राइट। बताइए सबसे ज्यादा किसका होगा और सबसे कम किसका होगा। शाबाश, चले तो इसका आंसर आएगा सबसे ज़्यादा में आएगा नेट एरिया सोन, शुद्ध बोया हुआ क्षेत्र कितना है, ठीक है। और सबसे कम में आएगा मिसलेनियस, विविध वृक्ष फसलें और उपवन, इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे? Miscellaneous tree crops and groves, miscellaneous tree crops and groves. तो सबसे ज़्यादा योगदान है बच्चों शुद्ध बोया गया क्षेत्र, नेट एरिया सोन, और तीसरा इसमें आएगा miscellaneous tree crops and groves, ठीक है। क्लियर है सबको, याद रखिएगा इसको, ठीक है। कभी भी आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो C is the right answer, ठीक है। हाँ, ये इसका चार्ट है, इस चार्ट के अंदर सारी डिटेल बताई गई है। लैंड यूज स्टेटिस्टिक्स, इसमें जो डेटा है हमारे पास लेटेस्ट इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 ने दिया है 2019-20 का, ठीक है। तो आइए पहले पढ़ लेते हैं कंटेंट, थोड़ा सा क्या लिखा है इन्होंने। टोटल रिपोर्टिंग एरिया पे ही क्वेश्चन आ जाएगा, पहला क्वेश्चन टोटल रिपोर्टिंग एरिया पे ही आ जाएगा, यानी कि कुल जो है, एक मिनट जीगा, कुल प्रतिवेदित क्षेत्रफल 2019-20 के मुताबिक कितना है? तो ये है 342.90 लाख हेक्टेयर, यूं का यूं याद करना है, 342.90 लाख हेक्टेयर याद कर लोगे, 342.90 लाख हेक्टेयर, ठीक है। इसमें से सबसे ज्यादा योगदान किसका है, अगर हम इस पे देखें 52.58% सबसे ज्यादा योगदान बच्चे किसका है? नेट एरिया सोन। पहले नंबर पे कौन सा आ रहा है? नेट एरिया सोन। कहाँ दिखाया गया है ये होगा, मैंने मार्क तो किया होगा, सबसे ज्यादा वाला ये रहा, 52.58% योगदान किसका है टोटल रिपोर्टिंग एरिया में? नेट एरिया सोन का, ठीक है। सबसे कम योगदान जरा देखो, नजर डालें, 0.08%, एक से भी कम, 0.08% किसका है? Land under miscellaneous tree crops and groves, ठीक है। तो यही हमने पढ़ा, 0.08% land under miscellaneous tree crops and groves, ठीक है। अब सबसे ज्यादा जो वन क्षेत्र है उसमें अगर लाख हेक्टेयर में कन्वर्ट करना हो तो कितना बनेगा? 342.90 का आधे से थोड़ा ज्यादा वैल्यू जाएगा, क्योंकि कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है 52%, तो कितना हो गया 180.32 लाख हेक्टेयर, ठीक है। 342 का आधा कितना होगा? 170 के राउंड, ठीक है। तो उसको हम कितना कर देंगे? 180.32 लाख हेक्टेयर, ठीक है। मिसलेनियस क्षेत्र जो सबसे कम कंट्रीब्यूट कर रहा है, सॉरी ये नहीं, ये वाला 0.08%, इसका योगदान कितना है? 0.29 लाख हेक्टेयर, ठीक है। अब यही क्वेश्चन दूसरा किस तरीके से पूछा जा सकता है, आपसे टॉप 3 सेक्टर्स पूछ सकते हैं जो टोटल रिपोर्टिंग एरिया में टोटल प्रतिवेदित क्षेत्र के अंदर जिस जिसका योगदान है। तो यहाँ पे पहला, दूसरा, तीसरा नंबर मैंने आप लोगों की सहूलियत के लिए पहले से ही मार्क कर दिया है, सबको pdf मिल जाएगा, pdf के लिए कोई बच्चा परेशान नहीं होगा, ठीक है।
तो पहले नंबर पे है नेट एरिया सोन, ठीक है। ये जरूर ध्यान रखिएगा, pdf आपको मिलेगा, जहां तक मैंने करवाया है सिर्फ उतना ही करना है, जो आगे की स्लाइड्स है उनको आप लोग मत देखना, ठीक है। जहां तक इस सेशन में कराया जा रहा है सिर्फ उतना ही फॉलो करना, ठीक है, क्योंकि उससे आगे की जो स्लाइड्स है उसमें क्या क्या कॉन्टेंट अभी करवाना है, क्या उसमें एडिटिंग करना है, वो मैं करके और फिर आपको बताऊंगी, ठीक है। तो पहले नंबर पे है नेट एरिया सोन, पहले नंबर पे क्या आएगा, नेट एरिया सोन। दूसरे नंबर पे योगदान है कल्चरेबल वेस्ट लैंड का, कल्चरेबल वेस्ट लैंड यानी कि कृषि योग्य बंजर भूमि दस पॉइंट चौरासी प्रतिशत। इसकी हिंदी भी देख लेते हैं, आई थिंक सही होगी मेरी हिंदी। हाँ, दस पॉइंट चौरासी परसेंट जो योगदान है वो किसका है, बंजर भूमि, ठीक है, यही आएगा। हाँ एक मिनट एक मिनट, दस पॉइंट चौरासी प्रतिशत किधर गया, ये रहा। दस पॉइंट चौरासी प्रतिशत क्षेत्रफल आता है बंजर भूमि के अंदर, जो कृषि योग्य तो है लेकिन बंजर पड़ी हुई है। सैंतीस पॉइंट सत्रह लाख हेक्टेयर ये कंट्रीब्यूट करता है, ठीक है। तीसरे नंबर पे योगदान कौन से सेक्टर का है, तीसरे नंबर पे जो योगदान है वो है फॉरेस्ट का। अब फॉरेस्ट मत सोच लेना पहले नंबर पे, नहीं, फॉरेस्ट का योगदान लैंड यूज स्टैटिस्टिक्स में तीसरे नंबर पे है, कितना, आठ पॉइंट जीरो आठ प्रतिशत। तीसरे नंबर पे आठ पॉइंट जीरो आठ प्रतिशत वन क्षेत्र का। और सबसे कम किसका है, मिसलेनियस का, land under miscellaneous tree crops and groves, ठीक है। अगर बॉटम थ्री की बात करें, नीचे से तीन कौन कौन से हैं, तो पहले नंबर पे तो मिसलेनियस आ जाएगा जीरो पॉइंट जीरो एट परसेंट। दूसरे नंबर पे कौन सा आएगा, आठ नंबर वाला, यानी कि करंट फैलो। करंट फैलो को हिंदी में बोलते हैं शायद से चालू पड़त भूमि। हाँ, करंट फैलो को क्या बोलेंगे, चालू पड़त भूमि, ठीक है। तो इसका योगदान है सिर्फ और सिर्फ छह पॉइंट पच्चीस प्रतिशत। और इससे एक नंबर ऊपर पे आएगा परमानेंट पास्चर और अदर ग्रेजिंग लैंड्स, जिसका योगदान कितना है, चार पॉइंट छियासी प्रतिशत। परमानेंट पास्चर को हम लोग क्या बोलते हैं हिंदी में, स्थायी चारागाह और अन्य गोचर भूमि। तो टॉप थ्री याद करने हैं, बॉटम थ्री याद करने हैं। बॉटम थ्री नहीं भी याद हो रहे तो जिसका सबसे कम है मात्र वो ही याद कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इसको लिख दिया है, टोटल रिपोर्टिंग एरिया तीन सौ बयालीस पॉइंट नब्बे लाख हेक्टेयर, नेट एरिया क्षेत्र शुद्ध बोया गया क्षेत्र सबसे ज्यादा योगदान है एक सौ पॉइंट बत्तीस लाख हेक्टेयर, कितने प्रतिशत बना रहा है, बावन पॉइंट अट्ठावन प्रतिशत मैक्सिमम योगदान। दूसरे नंबर पे आएगा कल्चरेबल वेस्टलैंड यानी कि बंजर भूमि सैंतीस पॉइंट सत्रह लाख हेक्टेयर, दस पॉइंट चौरासी प्रतिशत बना रहा है, सेकंड रैंक पे आएंगे, ठीक है। तीसरे नंबर पे आएगा फॉरेस्ट यानी कि वन क्षेत्र सत्ताईस पॉइंट सत्तर लाख हेक्टेयर, आठ पॉइंट जीरो आठ प्रतिशत बना रहा है तीसरे रैंक पे। जो मिनिमम है देखो आठ पॉइंट जीरो आठ, मिनिमम के अंदर आठ हटा दो जीरो रह जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो आठ प्रतिशत land under miscellaneous tree crops and groves के अंदर आएगा, जीरो पॉइंट उनतीस लाख हेक्टेयर, इसका योगदान कितना है? मिनिमम। मिनिमम का मतलब है सबसे कम योगदान। क्लियर है? ये हमने बात की टोटल रिपोर्टिंग एरिया, ठीक है, टोटल लैंड का रिपोर्टिंग एरिया राजस्थान का। अगला जो टॉपिक इन्होंने दिया है वो क्या है उसकी बात कर लेते हैं। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करना ना भूलिएगा, ठीक है। तो भूमि उपयोग ये सारा हमने कर लिया। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन है ऑपरेशनल लैंड होल्डिंग्स के ऊपर, मतलब जितने भी जो हमारी भूमि है उसका उपयोग हो रहा है, ठीक है। लैंड होल्डिंग्स, जमीनें किस किस के पास कितने हैं, बोलते हो ना उसके पास पंद्रह किले आते हैं, उसके पास बीस किले आते हैं, पांच किले आते हैं, एक किला आता है, तो वही पूछ रहे हैं। तो ये जो लैंड होल्डिंग्स हैं कुछ छोटी हैं, कुछ बड़ी हैं, कुछ मध्यम साइज के हैं, स्मॉल मीडियम मार्जिनल साइज के हैं, ठीक है। तो इस पर बच्चों दो क्वेश्चन पूछेंगे आपसे एग्जाम में। ऑपरेशनल लैंड होल्डिंग्स में एक क्वेश्चन आएगा संख्या के ऊपर, संख्या कितनी है, नंबर कितना है, ठीक है। इनको हमने विभाजित किया हुआ है छोटी बड़ी मध्यम के अंदर, इस तरीके से स्मॉल मीडियम मार्जिनल ऐसे। तो एक क्वेश्चन तो आता है इनका संख्या, नंबर काउंट करेंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ ऐसे। एक क्वेश्चन आता है इन लैंड होल्डिंग्स के अंदर एरिया कितना आता है, यानी कि क्षेत्रफल कितना आता है। तो पेपर में जब क्वेश्चन आए आपको ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। पेपर में क्वेश्चन आएगा तो हमें ध्यान से पढ़ना है कि संख्या पूछी गई है कि नंबर कितना है, ठीक है, या क्षेत्रफल पूछा गया है। जो नंबर पूछा गया है वो तो सिंपल लाख में होगा, करोड़ में होगा, हजारों में होगा, संख्या ऐसे मिलेगी। जो क्षेत्रफल होगा वो किसकी, उसकी यूनिट क्या आएगी, स्क्वायर किलोमीटर, यानी कि इसकी यूनिट बन जाएगी वर्ग किलोमीटर। क्लियर है सबको? उसकी यूनिट क्या बन जाएगी, वर्ग किलोमीटर उसकी यूनिट बन जाने वाली है। तो चलिए बातें करते स्टार्ट करते, नहीं बातें नहीं करते, आई I mean पढ़ाई करते हैं, ठीक है। स्लिप ऑफ टंग था, ठीक है, मतलब बोलते बोलते फ्लो फ्लो में कभी कभी निकल जाते हैं ऐसे गलत वर्ड्स, कोई बात नहीं। एज पर एग्रीकल्चरल सेंसस, ठीक है, कृषि जनगणना 2015-16 के अनुसार, ठीक है, राज्य में कुल प्रचालित भूमि जोतों की संख्या क्या थी? ठीक है, 2015-16 के मुताबिक total number of operational land holdings हमारे राज्य के अंदर कितना है? अड़सठ पॉइंट अठासी लाख, अठहत्तर पॉइंट अठासी लाख, छिहत्तर पॉइंट पचपन लाख या फिर छियासठ पॉइंट पचपन लाख। अब कुछ बच्चे English Medium के होंगे तो 68.88 लाख, 78.88, 76.55 लाख या फिर 66.55 लाख। तो कितना आंसर इसका हो जाएगा? तो total number of operational land holdings जो है उसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी 76.55 लैक्स, ठीक है, 76.55 लैक्स जो है वो इसका आंसर बन रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
अच्छा, total number of operational land holdings, अभी जो इकोनॉमिक सर्वे में बताया वो 15-16 का बताया है, ठीक है, 15-16 में इतना था। अब हम कंपेयर करेंगे पिछले कुछ वर्षों का, यानी कि 2010-11 में कितना था ये, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ष 2010-11 के अंदर राज्य में कुल नंबर ऑपरेशनल लैंड होल्डिंग्स का कितना है? तो 68.88, 78.88, 76.55 या 66.55, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं, बताइएगा 2010-11 में कितना था, ठीक है। तो इसको चेक कर लेते हैं, इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 68.88 लैक्स, ठीक है। 2010-11 में टोटल नंबर ऑफ भूजोतों की संख्या कितनी है, ऑपरेशनल लैंड होल्डिंग्स 68.88 लैक्स। याद कर लोगे कितना है, 68.88 लैक्स से अब बढ़ के कितना हो गया है, 76.55 लाख हो गया है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, नंबर ऑफ लैंड होल्डिंग्स बढ़ता जा रहा है, इसका मतलब है परिवार छोटे होते चले जा रहे हैं, जमीन के टुकड़े होते चले जा रहे हैं, जमीन बढ़ती चली जा रही है, इसका मतलब ये हुआ, ठीक है। क्लियर है सबको? अच्छा, अब अगला क्वेश्चन उसी से रिलेटेड है कि जो टोटल नंबर है ऑपरेशनल लैंड होल्डिंग्स की, कि कुछ कुल प्रचालित भूमि जोतों की संख्या में 2010-11 से लेकर 2015-16 में अब तक कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है, कितना प्रतिशत बढ़ गया ये, क्योंकि नंबर ऑफ लैंड होल्डिंग्स बढ़ रहे हैं, 68.88 से बढ़ के कितना हो गया, 76.55 लाख हो गया। तो 10.14%, 11.14, 12.14 या फिर 13.14। तो अगेन यहाँ पे कहूंगी हैप्पी गो लकी नंबर 111 याद कर लीजिए। तो इसका आंसर है 11.14% की वृद्धि दर्ज की गई है। कितनी वृद्धि दर्ज की गई है, 11.14%। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है सबको? I hope economic survey enjoy कर रहे हो, मुश्किल तो नहीं लग रही पढ़ाई? ये लैंड तो ये तो मैंने करा दिया आपको, है ना। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अब दूसरा क्वेश्चन किस चीज से संबंधित आएगा इसमें, अभी हमने बात की कुल प्रचालित भूमि जोतों की नंबर की, नंबर की बात की। अब हम बात करेंगे एरिया, एरिया कितना बढ़ गया या घट गया वो देख लेते हैं। चले तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है रिक्त स्थान भरें, ठीक है। अगला क्वेश्चन रिक्त स्थान भरें। भूमि जो भू भूमि जोत के तहत कुल क्षेत्रफल 2010-11 में इतने लाख हेक्टेयर की तुलना में 2015-16 में कितने लाख हेक्टेयर हो गया है, ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहे हैं, ठीक है। ये जो है 2010 15-16 में याद रखना टोटल एरिया जो क्षेत्रफल है वो 2010-11 के मुताबिक कम हुआ है, नंबर इंक्रीज हुआ है, एरिया कम हुआ है। आपको लैंडमार्क क्वेश्चन आपसे पेपर में पूछा जा सकता है, ठीक है। 2010-11 में जो है कम हुआ है और 2015-16 में नहीं नहीं सॉरी 2010-11 से 15-16 में कम हो गया, ये चीज याद रखना, क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे, ठीक है। तो कम होके कितना हो गया है, ये जो है ना हिंदी में मुझे लग रहा है क्वेश्चन दोबारा फ्रेम करूंगी क्योंकि आपसे शायद सही ना हो पाए ये। इंग्लिश में देखो इसको, ठीक है। पहले आपको जो डेटा एंटर करना है वो डेटा एंटर करना है दो हज़ार दस ग्यारह का, उसके बाद जो डेटा एंटर करना, नहीं पहले डेटा एंटर करना है पंद्रह सोलह का जो घट के हो गया है, और उसके बाद दूसरे नंबर पे डेटा एंटर करना है दो हज़ार दस ग्यारह का, ठीक है। तो पहले जो अभी क्षेत्रफल है वो और बाद में जो बढ़ गया है वो, मतलब जो पहले था वो, और ये लाख हेक्टेयर के अंदर है यूनिट, ठीक है। ठीक है, यहाँ पे ये स्टेटमेंट थोड़ा चेंज होगा, ये वाला ठीक है। तो 2015-16 में क्षेत्रफल कितना हो गया है 208.73 लाख हेक्टेयर। 2010-11 में कितना था, 10-11 के अंदर 211.36 लाख हेक्टेयर। तो पहले ज्यादा था एरिया, अब जो है कम हो गया। ये चीज याद रखनी है बस आपको, इसमें क्वेश्चन पूछेंगे एरिया कम हुआ है या ज्यादा, तो अभी कम हुआ है, ठीक है। तो इसका आंसर जो आएगा ऑप्शन नंबर ए आएगा। हिंदी की ट्रांसलेशन मुझे थोड़ा गड़बड़ लग रहा है, ये मैं दोबारा करके दूंगी आपको, ठीक है। तो इंग्लिश वाला देख लीजिए, ठीक है। टोटल समझ तो गए होंगे क्वेश्चन मेरे ख्याल से। भूमि जोत के कुल क्षेत्रफल जो है 2010-11 के मुकाबले 2015-16 में कितना हो गया है, तो 15-16 में कम हुआ है बच्चों 208.73 लाख हेक्टेयर, और 2010-11 में ज्यादा था 211.36 लाख हेक्टेयर, ठीक है। इसकी डिटेल जो है, इसका डिटेल चार्ट टेबल जो है वो मैं आपको करवाऊंगी नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अभी हम क्वेश्चंस देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, ये जो लैंड होल्डिंग्स के अंदर क्षेत्रफल है घट के कितने प्रतिशत हो गया, यानी कि 211 लाख हेक्टेयर जो था और अब वो 208 हेक्टेयर हो गया, तो कितने प्रतिशत की कमी आई है उसमें ये पूछ रहा है। 2015-16 में 2010-11 के मुताबिक total area under land holdings में कितने की कमी आई है, कितना रिड्यूस हुआ है, तो 2.24 प्रतिशत, तीन पॉइंट पचास, चार पॉइंट चार चार या फिर एक पॉइंट चौबीस प्रतिशत, कितना जो है कम हुआ है, इसका आंसर आपको देना है। तो बताइएगा मुझे। तो इसका आंसर आएगा, ठीक है, एक दूनी दो, दो दूनी चार बोलते हो, एक दूनी दो, दो दूनी चार, जमीन के टुकड़े ही होते चले जा रहे हैं इस तरीके से, वही आंसर है। कितना कम हो गया है, एक पॉइंट चौबीस प्रतिशत। कितना कम हो गया है, एक पॉइंट चौबीस प्रतिशत हो गया। याद कर लोगे, क्षेत्रफल जो है टोटल लैंड होल्डिंग्स के अंदर कितना कम हो गया है, एक पॉइंट चौबीस प्रतिशत। क्लियर है सबको? I hope सबको क्लियर है। इसकी डिटेल जो है इकोनॉमिक सर्वे के जो कट शॉर्ट्स है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐड करके दूंगी, ठीक है। और इसको एक बार थोड़ा सा हम रिवाइज भी कर लेंगे। क्लियर है सबको? I hope सबको क्लियर है। आज का वीडियो, आज का सेशन कैसा लगा मुझे बताइएगा ज़रूर। और मेरी फ्री अनलिमिटेड लाइव क्लासेस के लिए जेनिथ बैच के अंदर मैं पढ़ा रही हूँ, आप लोग जो है Unacademy प्लस को ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री लाइव क्लासेस देखने के लिए, प्लस लाइव क्लासेस देखने के लिए मेरा रेफरल कोड लगाना मत भूलिएगा, MRP10। और अगर आप किसी और कैटेगरी में भी सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, यूपीएससी के अंदर, यूजीसी नेट के अंदर, तब भी ये कोड वैलिड है, वहाँ से भी आपको 10% डिस्काउंट जो है मिलेगा। और कोई प्रॉब्लम आती है तो टेलीग्राम के थ्रू आप हमसे कनेक्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। आई होप सबको क्लियर है, समझ में आ रही हैं चीज़ें, ठीक है। तो सेशन कैसा लगा कमेंट्स में बताना ज़रूर, that is very important. Video पसंद आया हो लाइक भी कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर कीजिएगा, क्योंकि मेरा टारगेट है 11,341 ग्राम पंचायत तक हमें पहुंचना है। थैंक यू सो मच सबको मेरी तरफ से घनी घनी राम राम।